हालो डियर कैसे हैं आप सब उम्मीदे कि आप सब बहतर होंगे हम लोग भावतिगी में कुछ प्रूफ पढ़ रहे थे हैं न कुछ टॉपिक थे जिसे हम लोग समाप्त करें थे और आपने हमें ये बताया था वस्त की दूरी प्रतिबिंबी की दूरी और फोकस दूरी में सं हम लोगों ने सॉल्व किये थे तो हम लोगों को मिला था वान अपान एफ इसकोल टू वान अपान वी प्लस वान अपान यू अब उसी करम में आगे बढ़ेंगे पर उससे पहले थोड़ा एक कन्फूजन आपका है उसे हम दूर करना चाहेंगे कुछ लोगों का ये क्वे एक लिए जिसका आ गया है बहतर है हमको लगा था कि आप उसे कर लेंगे पर अपसूस कि आप नहीं कर पाए थोड़ा उसमें एक थोड़ा सा पेज था अगर आप समझे रहे होंगे प्रूब को तो आप आसानी से कर लिए होंगे चलिए देखते हैं उस करम में आगे हम लो भी आपको नहीं आई है हम लोग जितनी पॉसिबिलिटी है हमने कहा है ना भौतिकी में आप एकदम धैरे बना के रखें दुनिया में जो कुछ भी संभा हो सकता है फिजिक्स में अगर आप मेरी क्लास कर रहे हैं भौतिकी की तो याद रखेगा फिर आप से बहतर कोई और नहीं होगा यह मैं दावे से कह सकता हूँ बस आपको करना क्या है हर एक क्लास को पूरा धैर से सुरू से लेके अंत तक देखना है एक सजिशन आउड देना चाहूंगा अगर आप क्लास करते वक्त बोर होने लगते हैं आपको लगता है कि एक घंटे की क्लास लंबी होती ह तो सही बताया तो हम एक घंडे में शुरू भी नहीं कर पाते पर मजबूरन मुझको लगता है कि वीडियो लंबा बन जाएगा तो लोग देखेंगे नहीं है ना इसलिए मुझे इतना बढ़ाना पड़ता है तो ये मेरी मजबूरी है तो आप क्या करेंगर आपको तब भी बोरिंग लगती है क्लास तो आपके पास उसका एक बहतर विकल्ब है आप इस वीडियो को 1.5 के स्पीड में या 1.75 या 1.25 जो दो में स्पीड बढ़ा सकते हैं आप यूटूब पे तो आप इस स्पीड बढ़ा के देख लिया करें तो आपका 30-35 में पूरा वीडियो समात हो जाएगा है न तो इसलिए अच्छे से चीजों को समझें और पूरी क्लास इस ध्यान से देखें सब कुछ आएगा हमने बताया ना जो कुछ भावतकी में हो सकता है वो आपको पक्का आता रहेगा बस बाकि दुनिया में किसको आ रहा है किसको नहीं आ रहा है अब देखिएगा थोड़ा बिस्वास करें अच्छे समझें चीजों को हमें समझना था वाना पान F2 वाना पान V2 प्लस वाना पान U का फार्मूला हमने इसका लौंकड देख लिया था सौटकड समझना था अवतल का सब कुछ हो गया था उत्तल का सौटकड बाकी था तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं उत्तल दरपड के लिए इसका सौटकड क्या हो सकता है तो देखिएगा, सबसे पहला काम हम एक उत्तल दरपड बना लिते हैं, ठीक है न, तो हमारे पास ये एक दरपड है, जो की एक कैसा दरपड है बच्चा, ये एक उत्तल दरपड है, ठीक है न, और इसे क्या कहते हैं, अब ये सब तो आपको आता होगा बेसिक चीज है, ये अकरता केंदर इधर कहीं रहा होगा, अब देखिएगा, हमने यहाँ पर अगर किसी वस्तु का इमेज बनाना है, तो सबसे पहले हमें एक उबजेक्ट रखना पड़ेगा, तो हमने इस पॉइंट पर एक उबजेक्ट रखा, अब अगर हमें इसका इमेज ड्रा करना है, त अगर समांतर प्रकास करना आती थी, तो यह पता था फोकस से होकर जाएगी, यह फोकस से आती हुई प्रतीत होगी, और यह समांतर तो कट्ट ही नहीं है, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, इस पर हम एक अभिलंब ड्राप कर देंगे, तो हमने इस पर एक अभिलंब खीच तो वस्त की दूरी अपर लोगों ने किस से लिखा था, यू से, और यह वक्रता केंदर से, ध्रू के बीच की दूरी को वक्रता तरिज्जा कहते हैं, और इसको हमने किस से लिख दिया है, आर से, अब देखिएगा, यह अभिलंब है, तो अब अगर प्रकास करना जितने अ प्रतीत हो गई, तो इसे हम पीछे की और बढ़ाएंगे, यह इस पॉइंट से आती हुई प्रतीत होगी, जरसल थोड़ा अच्छा बनाते हैं, जिससे किस समझ में आया आए आपको ठीक, तो यह ऐसे आई और ऐसे चली गई, थोड़ा चितर गबर बन गया, पर ध्यान दी हो अइमेज, ध्यान देन, इसको फोकस मत कहँँ देना गलती से, शमानतर वाला जब होता है तब फोकस बनता है, तो यह हो गया इसका इमेज, और इमेज है तो इसकी दूरी क्या लिखेंगे हम, V, ठीक है न, बेसिक काम यह हो गया, यह वाला इंगल कितना है, डियर, आर है ये वाला केतना है आई ये आना चाहिए और इस कोड को हमने अलफा मान लिया इस कोड को हमने बीटा मान लिया और इस कोड को हमने गामा मान लिया आपकी मरजिया नीटा पत्थर कुछ भी मान लीजिए सब सही है अब यहाँ देखिएगा एक बेसिक बात है तोरा गवर से नहीं यही तो जो यह तिर्बुश दिख रहा है यहां से पूरा यह गया और यहां से ऐसे जाने के बाद ऐसे गया तो यह 22 कोड आई हो गया तो जो 22 कोड आई है यह अंता कोडों के योग के बराबर है यानि अलफा और प्लस गामा तो मैं आई बराबर अलफा प्लस गामा ल नहीं, देखिए, ये वाला, ठीक, तो जो ये वाला पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पे, ये टोटल इंगल है, I plus R, तो मैंने लिख दिया, I plus R, और ये बरावर किसके है, तो अलफा प्लस बीटा के, तो मैंने अलफा प्लस बीटा लिख दिया, ठीक है न, अब यहां पर बात समझेगा आप लो, हम सभी लोग जानते हैं, कि जो I है, वो R के बरावर है, परावरतन के नियम से I बरावर क्या होगा, R, तो हम यहां पर, देखो, I, R के इस्थान पर I लिख दिये, तो I, और प्लस I, कैसे, क्योंकि I बरावर क्या होगा, R, और ऐसा करेंगे, तो अल अलफा प्लस गामा बरावर अलफा और प्लस बीटा, एक काम करते हैं, टू को अंदर भेज देते हैं, तो यह बन जाएगा टू अलफा और प्लस टू गामा इस्कॉल टू अलफा और प्लस बीटा, अब हमें काम यह करते हैं, कि टू गामा को इधर रहने देते हैं, बीटा वहाँ पहले से था, ये टू अलफा उधर गया, तो माइनस हो गया, और एक अलफा पहले से घटाएंगे तो माइनस अलफा आ गया, इतना हम लोगों ने कर लिया, एक काम आप समझेगा, कुछ ज़्यादा बुद्धिमान टाइप के लोगों ने जो पिछला परूप देखा रहा होगा, उसमें ने सौर्टस्ट सौर्ट कर दिया था, एक दम छोटा से छोटा कर दिया था, जिससे कि आपको आराम से आ जाए, तो कुछ लोग बुद्धि लगाया होगे, कोड बराबर चाप बटे तरिज्या, इसलिए आपका नाया होगा, मैं समझ रहा हूँ, और आ ऐसा हर जगा नहीं कर सकते, आप यहाँ यह कर दीजिएगा, यहाँ पर आप अभी लंब डाल दीजिएगा, ठीक है ना, अब अगर हम अभी लंब डाल दें, और इसकी उचाएपन लोग यह चले लेते हैं, ठीक, तो यहाँ एक पॉइंट तो आपको कहना पड़ेगा, कि यह M है, M दरपड के धुरू के समीप आ जाए, M दरपड के धुरू के समीप आ जाए, ठीक, समीप अगर नहीं आएगा, तो जो यह पॉइंट यह न है, यह इसके पास नहीं आएगा, तो दूरी लिखने में हमें दिक्कत होगी, इसलिए यह पॉइंट कामन है, अब जब यह नजदीक आएगा तो यहां से यहां तक की दूरी है और यहां से यहां तक की दूरी है वो बरावर हो जाएगी आइ तिंक आप कर्नेक्ट कर पाने होंगे चीजों को ठीक है अब हम यहां देखेंगे गामा गामा वाला जो कोड़ है यह है तो जब ये एकदम नजदीक आ जाएगा तो नजदीक आने से ये गामा एकदम कम हो जाएगा बीटा एकदम सा कम हो जाएगा और अल्फा भी एकदम कम हो जाएगा यानि अगर जब दरपड के धुरू के समीप यावा जाएगा तो अलफा, बीटा और गामा, जो ये कोड है, ये छोटे कोड हो जाएंगे, छोटे क्या ये? बहुत छोटे कोड हो जाएंगे, तो ऐसा जब हो जाता है, तो हम आगे से त्रिकोड मिती ये अनुपात हटा देते हैं, हटा देने का मतलब कि जैसे अगर साइन है, कॉस है, टैन alpha ठीक है ना जो alpha है इस alpha को हम लिख सकते है tan alpha यानि alpha और tan alpha इन दोनों का मान आपस में बराबर आएगा ठीक आगे से हम लगा सकते हैं और सब लोग जानते हैं कि tan ठीटा बराबर होता है lamb बटे अधार तो lamb का मान है याच और अधार यहाँ से लेकर यहां तक U है ठीक है न तो हम यू ना लिख के यहां से लिख देते हैं ओ इस पॉइंट को पी तो हम O P लिखे या ओयन लिखे हमने इसी दर्या क्या करके पहले ही यह पॉइंट लिख दिया कि धुरूर के समीप आ गया इस लिए मैं O P लिखना चाहता था लेकिन हम मैं डारेक्ट ओपी लिख दे रहा हूँ समझाया? अच्छा लिख देता हूँ मैं मैं लिख देता हूँ नहीं कुछ लोग बुरा मान जाएंगे इसे मैंने MN लिखा और अपान यहां मैंने लिखा O, Y, N, फिर मैंने लिखा MN अपान O, Y, N को मैं लिख सकता हूँ O, P मैंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि मुझे यह डिश्टन्स पता है इसी प्रकार अगर मैं बीटा कामा लिखता तो यह लगभग हो जाता 10 बीटा और बीटा तो लंब का मतलब हो गया MN और अपान अधार का मतलब I, N और जब यह दरपड के दुरू के समीप आ जाएगा तो जो I, N है वो P, I के बराबर हो जाएगा तो MN अपान P, I इसी प्रकार अलफा बीटा गामा लिखता तो यह भी लगभग 10 गामा के बराबर होता और लंब बटे, लंब का मतलब MN अधार का मतलब P से लेके C तक वैसे YNC होगा तो YNC जो है, वो समीप हो जाने से वो P, C के क्या हो जाएगा बराबर अब सारा मान हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो 2 लिखेंगे और गामा गामा का मान क्या है बच्छा लोग ध्यास देखो एक बात देखो, मैं आ लिख दे रहा हूँ MN का मान यच है O P, O से लेके P तक का मान U है पर माइनस U लिखेंगे आप सभी लोग जानते हैं ऐसा क्यों क्योंकि इस तरफ ना पी गे दूरी माइनस होती है सब पढ़ चुके हैं आप यच अपान P से लेके आई तक P से लेके आई तक ये V है तो हम यहाँ पर V लिखेंगे प्लस है इस तरफ और यच अपान P से लेके C तक ये R है ठीक है ना? सारा मान या रखवाई है जलिल दी तो गामा का मान यहाँ से आएगा यच अपान R बराबर बीटा तो बीटा का मान आएगा यच अपान V इसके बार क्या लखाड़ी है? अलफा तो अलफा का मान है यच अपान U और आगे क्या है? माइनस तो यचा है भाएगा प्लस तो यहाँ पर लिखेंगे तू यह अपान R बराबर हम 2F लिख सकते हैं बढ़ा होगा वक्रतात्रिज्जा जो होती है वो फोकस के दुगना होती है तो R बराबर 2F और बराबर H हमने कामन ले लिया तो 1 अपान V और माइनस माइनस क्या हो गया प्लस और H कामन चला गया है तो 1 अपान U तो ये किस दरपन के लिए था उत्तल दरपन के लिए या आउतल दरपन के लिए Absolutely उत्तल के लिए था तो आपने हर एक फार्मूले का स्वाट कट भी पढ़ लिया लॉंग कट भी पढ़ लिया अब आपके दिमाग में एक बाप जरूर आई होगी कि सर जब आपने आउतल दरपन के लिए ऐसे पढ़ाया था तो अगर मैं उसमें अलफा बराबर यानि जब नजदीक लिये थे तो कोड बराबर चाप बटे तरिज्जा ना करके अभिलंब डालके 10 ठीटा बराबर बटे अधार कर लेते तो absolutely 100% वो राइड था और आप जानते हैं दुनिया के किसी भी किताब में या किसी भी बंदे का देखेंगे सब ऐसे ही करते हैं सब का प्रूफ करने का जो स्टाइल है वो यही है पर ये वही तो हुआ ना यार कि कोड बराबर चाप बटे तरिज्जा अगर आप ध्यान से देखें तो बस नजरिया बदल गया यार मुझे तो सब एक ही लगता है है ना कि ये नजदीक आएगा ये इसके नजदीक जाएगा तो बना तो दिये वही जो इसमें किये थे बस तरीका बदल गया तो आप आउतल उतल वानिया आउतल वाला अब तीन तरीके से कर सकते हैं एक ये भी तरीका मिल गया आपको तो फिजिक्स बहतरीन चीज है जहां आप चीजों को महसूस कर सकते हैं तो हम उम्मीद करते हैं कि अब आपको इस चीज़ में तो कोई लफ़ड़ा नहीं होगा कि वन अपान एब बराबर वन अपान वी प्लस वन अपान यू का कोई प्रूफ आपसे अटक जाए वी का मतलब प्रतिमिकी दूरी यू का मतलब वस्त की दूरी और यफ का मतलब डियर फोकस दूरी अब एक काम ये करिएगा आप और जरूर करिएगा अगर आपको चीज़े कम समझ में आएं तो आप करेंगे क्या इन चीज़ों को एक बार और रिपीट करके देख लीजिएगा अब इतना हैसान कर लीज़ेगा अपने उपर आप ठीक है ना अगर ये पुरूफ कम समझना होगा तो ज़र असल जब आमने सामने कम्यूनिकेशन होता है तो हम चीज़ों को बहतर तरीके से आपको याद करा सकते हैं पर अभी हम ऐसा नहीं कर सकते हैं ना ऐसा करने पे समय की बरबादी हमारी भी होगी और आपकी भी होगी हम इसी पुरूब को तीन बार बताएंगे अच्छे समझाएंगे बार बार आ जाएगा पर यार ये टाइम की बरबादी होगी ना जब हमारे पास सुबिदा है कि हम यही चीज़ तीन बार देख सकते हैं तो कहले हम फिर ऐसा अपना समय करें बरत करें बरत का और सभी बात ये है कि बरबाद तो करीड हैं जा ग्यान देखें कि आप तीन बार देख लीजिए चलिए फिर अगरा टापिक देखते हैं इसका क्या हो सकता है ठीक है तो हम लोग समझ ये रहे थे कि अगर इमेज बन जाएगा तो उसके लिए जो सम्मंद था अबजेक्ट से अगर डिस्टेंस रहे और इमेज से डिस्टेंस रहे या फोकल लिंद जो रहे इनमें क्या रिलेशन था लेकिन मद्द ये है कि जब अगर हम किसी दरपड में किसी वस्तों का इमेज देखते हैं सही था सुआरी वापस कर दीजेगा हमारा तो अब इसमें क्या मामला होगा कि जो इमेज होगा या तो वो इन्राज हो जाएगा पहले कि अपेच्छा बड़ा हो जाएगा या डिमनिश हो जाएगा यानि पहले कि अपेच्छा इसमाल यानि छोटा हो जाएगा तो अब हम यही समझना चाहते थे कि जो प्रतिविंब है वो या तो वस्त के बराबर बनता था या वस्त से बड़ा बनता था या वस्त से छोटा बनता था तो इसे हम हिंदी में, सुद्ध हिंदी में कह सकते हैं कि वस्त का जो इमेज है अगर पहले की तुलना में बदल गया, बड़ा हो गया तो हम ये कह सकते हैं वो आवर्धित हो गया तो अब हमारा कोश्चन ये है कि वस्त का जो प्रतिविम्ब है वो वस्त की तुलना में कितना गुना बढ़ा हो गया कितना गुना छोटा हो गया तो इसे हम बोलेंगे कितना गुना आवर्धित हो गया तो आवर्धित हो जाने से ताथपरी क्या है? कितना बढ़ गया? कितना घड़ गया? या वही रहा? तो जब कहेगा आप आवर्धन निकालें, इसका मतलब आप समझ गये होंगे, आप से ये पुछना चाहता है कि आपजेक्ट की तुलना में प्रतिमी मभाई साहब के साथ क् बड़ा हो गया? छोटा हो गया? या बराबर था? तो आवर्धन से ताथपरी किस चीज से है? आप समझ गये कि नहीं? तो हेडिंग हमारी ये है, मैगनिफिकेशन आफ इमिज है ना? या आप ऐसे समझ सकते हैं, हमें समझना है आवर्धन चमता, अगर हम हिंदी वालों का ध्यान दे THोड़ा, तो तो हमें समझना है आवर्धन चमता, याँणि यहाँ पर हमें निकालना है मैगनिफिकेशन, ठीक है न? दोनुं लोग का हम हो सकता है हम चीजों को बोल दे रहे हैं तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है अब यहां समझिएगा अगर हम आवर्धन चमता की बात करें तो परिभासा क्या होती है यह समझिएगा लिखते हैं आवर्धन चमता यम बराबर हम कहते हैं प्रतिबिंब की में अगर हम वस्त की लंबाई से भाग कर दें बटे वस्त की लंबाई तो हमें जो कुछ भी मिलेगा हम उसे बोलेंगे आवर्धन चमता यानि यम बराबर होता है आई बाई ओ बस समस्ते जाईएगा तो अगर आवर्धन चमता की परिभासा पूछे आपसे तो आप कहेंगे प्रतिविंबी की लंबाई बटे वस्त की लंबाई that is magnification उसे को हम बोलेंगे आवर्धन चमता तो आवर्धन चमता क्या है ये समझना गया कि नहीं कि वस्त की लंबाई अगर ये भाग की प्रतिविंबी की लंबाई में अगर हम भाग कर दें वस्त की लंबाई से तो जो हमें मिलेगा वो आवर्धन चमता होगा तो आप तो आप कुछ नया होगा बस आप देखते जाएए अगर आपको ऐसा कोई confusion है कि हाई स्कूल में आप ग्याता बन गया है तो conclusion delete करिए और आगे देखिएगा इसमें बहुत कुछ है मसाला समझनेगा तो M बराबर हमें I by O मिला पहले हमें एक बाप ये बताना चाहते हैं आपको आउतल दरपण में छे कंडिसन थी पिछे लेक्चर में आप देख सकते हैं प्रतविम्ब बनने का कुल छे नियम था आउतल दरपण में और पांच में कैसे बना था वास्तविक और छटे वाले में क्या बना था आभासी याद आया अब हमें एक बाप बताईएगा उतल दरपण में हमेशा कैसे बनेगा आभासी उतल में आभासी जो प्रतविम्ब था वो सीधा था तो हमें एक बात ये पता चली कि जो अपना उतल है बस ऐसे रफ कारी के लिए जो उतल है इसमें बनने वाला प्रतविम्ब गरिंटी ले सकते हैं हम कैसा होगा आभासी और हमें इसा छोटा होगा ये भी मैंने बताया था और जो आवतल होता है इसमें बनने वाला प्रतविम्ब आभासी भी था और वास्तविक भी था पांच कंडीशन में वास्तविक था एक condition में आभासी था और अगर एक condition आपको याद हो तो आभासी वाले में जो प्रतिवीम बता, वो सीधा था और वास्तविक वाले में उल्टा था कुछ समन्झा रहा है, तो सीधा मतलब ऐसे उल्टा मतलब इसका ऐसे है लगर ये वस्तौ है तो ऐसे ही बन जाए प्रतिविम्ब मतलब सीधा है, ऐसे बन जाए मतलब उल्टा है, और हमने बताया था कि मुख्यच के उपर नापी गई दूरी धनातमक और नीचे नापी गई दूरी रिडातमक, अब समझेगा, तो किसी वस्तु का जो प्रतिविम्ब है, वो कैसे आवर् उल्टा होगा, तो जो प्रतिविम्ब की लंबाई होगी, वो माइनस होगी, क्योंकि नीचे बना होगा, और वस्त की लंबाई अगर इसे उपर रखे जी तो नीचे बना तो प्लस होगी, और भाग करेंगे, तो ये निगेटिव मिलेगा, यानि वास्तविक है, वो आभासी है, तो अगर आभासी है, तो जो आवर्धन निकालेंगे हम, अब उसीधा बनेगा, तो सीधा बनेगा, तो वस्त कहा रहेगा, ऐसे अगर उपर है, तो प्रतिविम्बी से उपर बनेगा, तो दोनों प्लस और भाग करेंगे, तो हमें पॉजिटिव आइट यहाँ पर मुद्दा अगर समाप्त कर रहे हैं, तो समाप्त कर लें, हमने कहा एक वस्तु ऐसी है, एक वस्तु कैसी है, एक वस्तु ऐसी है, जिसमें दरपण के सामने जब हमने उसको रखा, तो उसका जो प्रतिविम्ब है, वो वस्तु की तुल्ला में बड़ा बना, यानि एमेज बड़ा बना वस्त दो मीटर की धिया, प्रत्विम्ब चार मीटर का हुगा, यानि हम आवरधन जब निकालेंगे, तो अगर प्रत्विम्ब बढ़ा है, चार मीटर तो उपर और वस्त कितना है, दो मीटर, भाग करेंगे, दो दुनी चार, दो आया ना, यानि ऊपर image लिखेंगे, नीचे object लिखेंगे, और अगर हमेशा image बड़ा बनेगा, और object छोटा बनेगा, तो बड़े में अगर छोटे से भाग करोगे, तो भाग कम से कम एक बार तो जाएगा, दो बार जाएगा, तीन बार जाएगा, चार ब हमारा numerator, यानि अंस बड़ा हो, denominator से, यानि हर से, तो भाग करने पर उत्तर एक से बड़ा आएगा, तो हमें एक बात ये पता चली, कि अगर हमारा जो प्रतिविंब अगर बड़ा बना है, कैसे बना है, बड़ा, image यानि प्रतिविंब अगर बड़ा बनने लगे, प्रतिव बड़ा ना बनके ये बराबर बन जाए वस्तु के क्या बन जाए बराबर तो बराबर बनेगा तो अगर दो मीटर लंबी वस्तु है तो परत्विम भी दो मीटर तो दो बटे दो करेंगे तो कटके एक आएगा तो अगर जब कभी भी आवर्धन कमान एक आए यानि आप ये क कह सकते हैं कि वो वस्त के बराबर उसका इमेज बना होगा अब इसी प्रकार हो सकता है प्रतिवींब छोटा बन जाए और वस्त बड़ी रहे तो छोटी संख्या में अगर आप जानते हैं न क्या कर इसे माल लीजिए कि आप दो है और इसमें 10 से भाग करिए 10.2 आया तो प्र आप यह रहेगा याद रखना ठीक हैं तो इसका मतलब इस कंडिशन में जो इमेज है वो in-large हो गया है बढ़ा हो गया है यहां पर क्या है डिमिनिज्ड बाउना छोटा हो गया है स्माल और यहां पर एक्क्वल है यह वस्त के क्या है बराबर है तो यह एक कॉंसर्ट यहा आभासी है तो धनात्मक क्योंकि सीधा बनागा और इसी प्रकार अगर वास्तविक है तो उल्टा बनेगा तो एक प्लस एक माइनस तो रिडात्मक तो आभासी के लिए धनात्मक होगा आवर्धन का मान जबकि वास्तविक के लिए आवर्धन का मान क्या होगा रिडात्मक बे अगर मान लीजिए किसी वस्तु का प्रतविम्म दो गुना बड़ा बना है तो अगर वस्तु की लंबाई यक्स है तो प्रतविम्म की लंबाई तो आवर्धन का मान दू आया अगर अगर हम कहें दें कि एक वस्तु का चार गुना बड़ा प्रतविम बनता है तो आउर्धन कमान चार पचास गुना बड़ा बनता है तो पचास एक हजार गुना बड़ा बनता है तो एक बटा दो एक चौथाई बनता है तो एक बटे चार एक तिहाई बनता है तो एक बटे त तो ये किल्यर हो गया आपर अब इसी में ठोला और अपग्रेड़ एहां हम लोग फिर से हमने कहा एक वस्तु का वास्तविक प्रतविम्ब ना बढ़ा बना है कि वस्तवीक और दो तो माइनस माइनस और दो ना यह थो क्लें सबस्तवित तो तो उल्टा रहा होगा तो माइनस और दो गुना है तो दो अब सुनो एक वस्तु का आभासी प्रतिविंब दस गुना बड़ा बना है आभासी प्रतिविंब कही गुना बड़ा बना है दस गुना तो आभासी है तो प्लस होगा और दस गुना है तो दस होगा एक वस्तु का आभासी प्रतिवींबर आधी लंबाई का बना है, तो आभासी है तो प्लस ये हम बराबर एक बटा दो, क्लियर है कि नहीं? तो अब ऐसा बेसिक चीज़ आप निकाल लेंगे आराम से, अब चलते हैं थोड़ा इसमें और पुछ समझते हैं, कामर्डी करते हैं इस चीज़ में, क्या है भाई इसमें? उम्मीद है ये बेसिक घंड़ा आपको समझनाया होगा, ये सब आपको काम देगा सवाल हल करते हैं ठीक है न? और हमें लगता है कि इतनी चीज़े आप हाई स्कूल में अच्छे से पढ़े होंगे, और इतना पढ़के आएं होंगे, अब हम लोग थोड़ा इसमें और डिप्त में जाते हैं, कि आखिर इंटर्मीडियेट में हाई स्कूल से क्या अलग है, ठीक है, वैसे गर हम सही बताएं ना आपको, तो अब इतने में ही आपका 10 प्लस टू कंप्लीट कर देते हैं भाई लोग, बहुत लोग, और मान लेते हैं कि आप पास हो गए, पर ऐसा कुछ है नहीं, अब हम लोग सुखू करेंगे आगे का काम, और हमारे सलेबस का काम खतम हो चुका है, इतने में आप इंटर्मीडेट की कोई भी सवाल कर सकते हैं उठाके, पिक्दम गरिंटी के साथ, लेगन अगर आप और आगे अफग्रेट हो जाएंगे, थोड़ा अफग्रेट करके दे दिया सवाल, तो आप गये कोमा में, चलेगे आप इंटर्मीडेट के पेपर देने आ, जेए मेंस, अडवांस, कुछ भी, तो खतम है कहानी फिर, तो इसलिए बहतर समझगे, आएंगी चीज़े, देखेगा, क्या है मामला, मामला ये है कि M बराबर हमें मिला I by O, यानि ये आवर्धन निकालना है, तो प्रतिविम्भी की लंबाई में, वस्तो की लंबाई से भाग कर देंगे, जैसा थोड़ा हम लोगा हो, कुछ समझते हैं, बताया है न, फिजिक से समझ पे आधारित होती है, तो हमारे पास ये एक दरपण है, जिसे आप लोग कहते हैं कंस दरपण, उत्तल दरपण, क्या कहते हो, ये आउतल दरपण है, और यहाँ पर हमारे पास ये है, मुख्य अच्छ, तो ये मुख्य अच्छ हो गया, ठीक है, देखते हैं मुख्य अच्छ है, तो कैसा अच्छ है, तो हम ये समझना चाहते थे कि image का मामला क्या था लपड़ा ये है कि मा लीजिए हमारे पास कोई object है तो वो किन किन condition पे हो सकता है जैसे आईए जैसे को तैसे करते हैं कैसे आखिर मैं क्या कह रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे मा लीजिए कि हमारे पास ये एक दरपढ है आउतल दरपढ ही हमने चुना है पाकि आप कि इच्छा है और मैं समझाने के लिए example के तौर पर इसे ले रहा हूँ यहाँ पर ये मा लीजिए कि मुख्य अच्छ है हमने एक object लिया और उस object को ऐसे इस पे रख दिया आवर्धन निकालना है तो ये हो गई वस्त की लंबाई इसका image बना होगा real बना होगा, virtual बना होगा कैसे भी होगा, चले हाँ ऐसे बना होगा तो ये वास्त विख है या अभासी तो वास्त विख है, तो उल्टा बना हुगा है तो वास्त भी की होगा तो यह object था और यह इसका image था और हमें यह पता है कि यह जो object है यह मुख्य अच्छ के लंबवत है और यह object की लंबाई हुई और यह image की लंबाई हुई तो image की लंबाई में object की वाग करें गे तो हमें क्या मिलने वाला है आवर्धन समझते रहिए का उसको आस्में इसको ढकेल अरे अईसे है यार अगरसे हम गिरा देख तो क्या यह वस्तुकी लंबाई बदल गई या अभी भी वही है इसे आप क्या बोलेंगे अभी भी तो आप यही कहेंगे ना कि यह वस्तुकी लंबाई है, ये नहीं कहेंगे, तो फिर का कहेंगे, बताइए देने हमको तो, ये भी तो वस्तुकी ही लंबाई है, सोचो, एक 6 फिट लंबा आदमी था, खड़ा था, तो आपने कहा, भाई, ये 6 फिट है, लेट गया, तो कहा, आदा फिट कहो जाएगा, तब भ लम्बाई कहते कि सेंपता है किसी वस्त की जो सब से लंबी भुजा होगी वहीं लंबाई कहलाएगी ने कन्फूज हो जाओ कि जो सीधे ऐसे रहे उसे को लंबाई ना पेंगे अभी भी ये लंबाई ही है तो ये हो गई वस्त की लंबाई और इसका जो image बनेगा that is object इसका जो image बनेगा ये मालो यहाँ बना अब अगर ये image है तो आप हमें बताईएगा ये भी ऐसे ही बना है तो ये हो गई image की लंबाई और अब हम यहाँ गर आवरधन निकालेंगे तो प्रतिबिंब की लंबाई और बटे वस्त की लंबाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा आवरधन लेकिन मामला यहाँ गड़बड क्या हुआ वालू मैं आपको वो यह है कि यहाँ पर जो हमारा अबजिक्ट है जो हमारी वस्तु है और जो हमारा image है यह दोनो axial है यह अच्छ के समांतर है और यह अच्छ के लंबवत है यानि वस्तुएं किसी भी दरपड के मुख्य अच्छ के सापेच दो प्रकार से रखी जा सकती है एक लंबवत मुख्य च्छ के और एक मुख्य च्छ के समांतर समंदे आया तो प्रत्विम भी दो प्रकार से बनेगा एक लंबवत और एक समांतर तो आवर्धन भी दो प्रकार से आएगा एक लंबवत और एक समांतर बास्वन्द आई, अब आईए समझते हैं, यहाँ पर हम क्या बताना चाहते हैं, तो अगर हम सिर्फ और सिर्फ रेखिय आवर्धन की बात करें, नहीं, रेखिय आवर्धन नहीं, अगर हम बात करें आवर्धन की, तो आवर्धन दो प्रकार का होता है, एक होता है लीनियर, Linear का मतलब होता है रेखिए और वो यही है जो हम लोगों ने उपर लिखा है. यह आवरधन नहीं, यह सही माएने में था रेखिए आवरधन. ठीक है? तो एक हो गया आवरधन Linear, यानि रेखिए आवरधन, और दूसरा होता है एंगुलर. तो angular का मतलब होता है कोडिय आवर्धन बासनार है की नहीं कोडिय आवर्धन तो हम आवर्धन दो प्रकार से पढ़ेंगे परियाद रखिएगा जो रेखी आवर्धन होता है ये mirror में आएगा और ये आएगा lens में बासनार है की नहीं तो एक हो जाएगा lens का हिस्सा और एक हो जाएगा किसका हिस्सा mirror का तो इसे हम लोग आगे पढ़ेंगे तो आज अपना काम है नहीं और आज हम लोग ये ही पढ़ रहे हैं तो यहाँ अगर मैं आवर्धन कहूंगा तो आप समझ जाईएगा कि हम बात कर रहे हैं रेखी ये आवर्धन की linear की बासवनाई अब चलिए हम ये जानना चाहते हैं कि जो linear है जो रेखी है वो कितने प्रकार का है तो रेखी वाला भी दो प्रकार का था और वो कौन-कौन सा था देखिएगा तो अगर हम बात करें रेखी ये आवर्धन की तो रेखी ये आवर्धन दो प्रकार का है और दोनों प्रकार में एक में जो वस्तु है वो नार्मल है तो हम इसे बोलेंगे नार्मल मैगनिफिकेशन यानि रेखी ये आवर्धन और जो अगला था नारमल के साथ अगला था एकसियल तो इसे बोलेंगे हम एकसियल माइगनिफिकेसन तो एकसियल मतलब अच्छी और नारमल मतलब होता है लंबवथ तो इसमें जो दरपन के सामने वस्तु है वह ऐसे रखी होगी मैं समझाने के लिए बता दे रहा हूँ नार्मल वाले में और एक्सियल वाले में जो वस्त होगी वो ऐसे रखी होगी तो उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे ऐसे रहेगा तो एक्सियल अच्छी है और अगर ऐसे रहेगा तो नार्मल यानि लंबवत तो एक ही आवर्धन दो प्रकार से हम निकालेंगे। एक निकालेंगे कौन सा? Axial और एक कौन सा निकालेंगे? Normal. तो एक्सियल वाले में क्या है कि प्लेन के दरपड के लंबवत है वस्तु और नार्मल वाले में क्या है कि जो वस्तु है वो दरपड के पैरलल है घुमा दिया दिमाग घुम गया ना अच्छ के लंबवत है लेकिन दरपड के पैरलल है अच्छ के समांतर है पैरलल है लेकिन दरपर के लंबवत है तो जैसे आपको लगे आप वैसे समझिएगा अब चलिए मैं इस नार्मल वाले को लिख दूँगा एम ऐसे परपेंडिकुलर टाइब का ठीक है और एक्सियल वाले को मैं लिख दूँगा ऐसे लेकिन आप चाहू तो किताम में यहां ऐसे भी लिख दि आए तो हम कुछ ऐसा मानी के अपना काम बन जाए तो मैं एम यहां एम लिख दूँगा तो एन फार नार्मल और अगर मैं एम ए लिख दूँगा तो समझ जाना ये कौन सा है एक्सियल ठीक है अब आईए आगे सलते हैं अब हम एक एक रेकिया आवरधन को अच्छे से समझ कहेंगे भाई कहीं कहाराब वरधन को पहला रेकिया आवरधन है वह क्या है वह नार्मल मैगनिफिकेशन कोई काम जीवन में नार्मल हो ही नहीं रहा है और यहां हम लोग नार्मल मैगनिफिकेशन पढ़ रहे हैं चलिए देखते हैं नार्मल मैगनिफिकेशन क्या है तो यहां पर हमने क्या किया एक दरपड ले लिया और इस दरपड को दुनिया वाले क्या कहते हैं वही जो हम वकरता के अंदर सब को आया ना अब समझना है वस ऐसे काम चलाऊं यहां पर एक वस्तु रखी थी क्या कहते हैं हमें इसका इमिज बनाना है अरक कहीं बने कैसे बने जी जानते हैं कोन कहां बनता है नियम कानून बहुत पढ़ी हैं हम लोग क्या कहते हो तो हमने एक प्रकास क देखना बंद इसलिए हम बना दएते हैं भाई तो यह झावजक्ट ठीक है अब बुर्त नहीं मानेंगे ना बना दिया और एक प्रकास कंच के समानतर दुनिया जानती है समानतर आने वाली प्रकाशकर कहा जाती है फोकस से एक एक प्रकास करड़े लेते हैं वक्रता केंदर से सीधे जाएगी, टकराएगी, अपने मारगी मापसला उटाएगी, यही बनेगा इमेज, पर हमने बताया था, कोई भी प्रकास करड़ कहीं से भी डाल दो, सब यहीं से जाएगी, सब पिछली क्लास्टस में हम बता चुके हैं सबूत के तौर पे वीडियो आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं, आएए देखते हैं, तो हमने एक प्रकास करड़ इसके डाला वक्रता केंदर पे, स्वारी, धुरूब पे, और यहां से यह प्रकास करड़ाय से यह भी जाएगी, अब ध्यास देखो, यह अभी अगर क्या उपठाग लिखवा रहे हो, और यह इमेज है, तो आई, आई, डैस, और हम सभी लोग जानते हैं, अगर इनमें देखा जाए, तो एक बात common है, अगर इसको हम माल लेते हैं धुरूर, और धुरू कुछ लों पी से लिख देते हैं, तो प्रतिविम की दूरी वी से वस्त के दूरी किस से लिखते हैं, यू से, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखने पर पता चला कि, यह कोड और यह कोड बराबर है, तो हमने लिख दिया कोड ओपी, ओडैस, बराबर, आई, पी, आई, डैस, बुरा तो नहीं वाल रहे हैं, और यह लंबवत रखी है, तो दोनों तरभुज क्या हो जाते हैं, सरवांगिसम, अरे नहीं नहीं, समरूप हो जाते हैं, तो लिख दो, लिख देंगे, इसलिए, तरभुज O, O, डैस, पी, वा, तरभुज I, I, डैस, पी, समरूप हैं, जिसको इतना लिखना भद्दा लगता है, निसाम बना देगा, लंब क्या है, O, O, डैस, इसका आधार क्या है, P, I, और उसका आधार क्या है, P, O, कुछ खतरनाक बच्ची सोच रहे होंगे, बहुत चालू है, हर बार आप O, O, डैस, उपर लिखते थे, I, I, डैस, निचे लिखते थे, एक लाइन बचार हैं, यार, मारकर, बाकि आप कु और O, O, डैस, वस्त की लंबाई कितना है, O, अरे माना है, यार, बुरा कहे मान रहे हो, इसा ही लिखा है का, 200 पर्थंग लिखा है, लेकिन कोई बोल नहीं रहा है, बोलो किसे यार, पता चल रहा होगा, यह I, I, डैस, प्रतिविमी की लंबाई है, तो माइनस आई लिखें कऊंकि इधर है, और P से लेके ओ, तक बस्त की दोरी है, U से लिखेंगे, और माईनस यव लिखेंगे, क्योंकि इधर है, और देखो, यह रहा हम जाएंगे, तो कहां इनको मगरोकेंगे, काड़ दिया, खतम कहानी, सही है न, इधर जा करता तो, यह क्या इधर जान, इनको पच्छों माइनस से गुड़ा कर दिया लिया, यह प्लस बन गया, यह माइनस बन गया, और अगी भी मैंने कुछ बताया था, बहुत कुछ बताया, बताया यह था कि आई बाई ओ बराबर, अपर लोग बोलते हैं, यम, प्रतविम्ब की लंबाई में, वस्त की लंबाई से भ कर सकते हैं, तभी, ऐसे भोकाल बना रहा था प्री में, और गलत बात थी, अब कर सकते हैं, क्योंकि बिना इस वाले फार्मूले की काम नहीं बन सकता था, तो उसके लिए थोड़ा, अस्वारी, अस्वारी वड़ी क्या है, अमन में आ रहा है कि नहीं, तो एम बराबर आब वाई ओ, बराबर माइनस वी वाई उ, उम्मीद इडियर आया होगा, आया ही होगा यार, इतना असान है कि तो लोवर का बच्चे समझ सकता है, बस दिमाग क्या लगाना असा, बस दोनों तरिबुझ कैसे हैं, समरूब है, तो संगत भुजावकन पात आपस में क्या कर दिय वाई ओ, बराबर माइनस वी वाई उ, तो हम इसे समझ लिए हैं अच्छे से, उम्मीद है ये आ गया होगा, आ ही गया होगा, और मैं जानता हूं कि उधर से क्या आने वाला है, आपके कमेंट्स क्या आने वाले हैं, अब आप हमसे कहेंगे, सर ये तो था आउतल के लिए, उतल वाला भी आप निकाल के दिखाईए, ना, ये आप करेंगे और हमें बताएंगे आपका आया या नहीं आया, नहीं आया, तो बताईएगा आपको जवाब मिले का ज़रूर हम बताएंगे, देखिए, पिछल आवार नहीं बताया थे, किसी ने पूछा है, तो हमने उसक पसका करेंगे, ठीक है ना, जिसलिए आप इसके लिए चिंतितना रहें, तो M बराबर हमें मिल गया, I by O बराबर माइनस V by U, ये दुनिया का सबसे बेहद आसान था, लेकिन एक बाब बताओ, ये एक्सियल था या नॉर्मल था, नॉर्मल था, यानि लंबवत, और याद ना, आपका सलेबस हमेशा इसी की डिमांड करेगा, पर कोई गरेंटी नहीं यार, पूछ लिया तो क्या करेंगे, कई बार हो जाता है कि जो पेपर बनाने वाला होता है ना, वो बहुत ग्याता होता है, ठीक है ना, उसको कुछ पता नहीं रहता हो, किस दुनिया में रहता है, और पता नहीं क्या बनाके दे दिया पेपर, ऐसे हम अजारों बार देख चुके हैं फेपर, अब तक, है ना, कच्छा दस का पेपर आ रहा है, कोईशन आ रहे हैं, उसमें कहा के, कच्छा ना होके, ठीक है, कच्छा आड़ की कोईशन आ जाए, उस स्लेबस का ही नहीं ह कच्छ 11 के पेपर हैं पिछली बार मैंस्टमेटिक्स पेपर में क्या हुआ ऑफ है जो हिस्सा निकाल दिया है इस्टैक्स का वह कच्छ 12 के पेपर में दे दिया था बताईए है अब यह दुम नरख हो गया ना तो ऐसे हो जाती है कई बार चीज़ें इसे हो जाएंगी बजरसर मुद्द्ध यह कि पेपर माल उस्ट करने वाला बंदा पुरानी किताब से पहता था और अपने आपको हीरो पताने चक्कर में किताब लेके नहीं पहता था और उसको पेपर माले मौका मिला सब बांच के दे दिया और वही सवाल ए बच्चे कोमा में तो जितनी possibility है वो आपको आनी चाहिए है न और आगे चलके तो आप तयारी भारी भी करेंगे आप पता नहीं क्या सोच के बैठें आपको जीवन में क्या बनना है तो इसलिए हर एक चीज एकदम perfect आपको आनी चाहिए ना आए तो छोड़ दे पेपर नह कि टीचर का अब चलिए आगे चलते हैं नॉर्मल वाला मुद्धा तो किलियर हो गया क्योंकि नॉर्मल था अब चलते हैं हम लोग एक्सियल वाले मुद्धे पे आखिर वो क्या है तो अगली हीडिंग हमारी है एक्सियल माइगनिफिकेशन आइठिंक आप उम्मीद कर रह इसमें वस्त को अगर किसी अच्छ पेरक देंगे तो मामला क्या होगा आईए देखते हैं और इसमें कि सवाले आयटे में आती हैं ठीक है ना टेंसम ना लें इंटर की किताम में ये दर्सम नहीं देगा बिल्कुल तो बस यह आपके ग्यान के लिए है और आपनों तो ग्य सब्सक्रादी यह जाएंगी ना बनाओ सिर्फ समझने के लिए काम भर का सोचो ज्यादा मत सोचना बस नार्मल सोचना है यह एक अबजेक्ट है कुछ लोग पहाई लिखाई बंद करके और बैडिया सोचने कि यार आस तो सर कहें सोचो आओ सोचा जाए तो यह एक वस्त है ठीक ऐसा रखी है तो इसकी कोई लुए लंबाई है दिख रहा है आपको और इसका जो इमेज बनेगा वो मान लो यहां बना है यहां बना है तो मतलब जाएट से बात है वास्त भी खोगा उल्टा भी लकर आए ना मता नहीं कैसा है आई डूंट नो बस ऐसे ही बना है समझ छोर की कोई नो कोई तो दूरी नहीं होगी और इसे हम वस्तो कर मान लें छुटकुसी बिंद वस्तो तो इसकी जो दूरी है मैंने इसको मान लिया यूवन ज्यान से देखना इस दूरी को मैंने क्या माना यूवन तो इसका जो अंतिम छोर है इस दूरी को हमने क्या मान लि या V1, तो यहाँ वाले हिस्से से, जो यह है, वो क्या होगा V2, पहले हमें यह बताइए, यह आपको समझ में आ रहा है, यह जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कि यहाँ पर हमने क्या बनाया, क्या समझाया, सब भार में जाए, ऐसा है क्या, सब भार में जाए, नही करनें तो आगे हैं हम, समस्ज लीजिए, कि अगर मैं कह देता कि ये हिस्सा A है, ये हिस्सा B है, ठीक, तो ये वाला हिस्सा B होगा, B-DAS हो गया, और ये हिस्सा हो गया, A-DAS, ऐसे ही बस, चीजे थी, और थी तो का करें हम, है तो है, अगर मैं, मैं Length of Object आप से पुछता, L-E नीला वाला जो मार कर है यही वस्तु की लंबाई है कि इतना अराम से बता रहें समझ लेना क्योंकि यह चीज़े थोड़ा जटीर हो जाती है आप जीवन में पढ़ते हैं तो नहीं इसको भिस बता हैं आराम से समझो आएगा जरूर तो देखो यह हो गया object की लंबाई अब अगर इसी बात है यह बोड घुमा खड़ा कर देंगे यह लंबा लंबा दिखने लगेगा आपका आपको क्या दिखता है डिजन मैटर है क्या यह समझो तो यह दूरी है U1 और यह दूरी है U2 इसमें से यह निकाल दें तो यही बचेगा इसका मतलब जो इसकी लंबाई है व है उसकी लंबाई क्या होगी तो ऊपरतिवंब यह दूरी कितना है V1 यह V2 यह दू है इसमें से यह निकाल दें तो मैंनेर इंजन बाई है अच्छी बात है वही बात कर रहे हैं हम लोग और कर क्या रहे हैं चलिए बेसिक चीज है हमें निकालना क्या थडियार आवर्धन और कौन सा आवर्धन निकालना है एक्सियल ठीक है ना यानि यह जब ए लिख देंके समझ जाना मास्टराप आड़ न अरे नहीं यार एम एक्सियल एक्सियल अच्छी तो इसका मतलब लिखते हैं प्र प्रतिम्ब की लंबाई उपर और प्रतिम्बुध ववा जी है कौन विटू माइनस वीवन अरे यार वीवन है और आपान यहां क्या है यूटू माइनस दथ निठीकी यूवन ठीक है न हमने ये हिस्सा कवर कर दिया हैं यहां पे उप्रैया थाए है उम्मीद है यह आ रहा होगा ठीक है न आप इसे धैर से समझेंगे चीजों को तो आएगा जरूर कि यहां पर चली जानते हैं क्या दिक्कत है कि अगर हम लोग ऐसे हल करते हैं चीजों को तो बेतर है पर एक थोड़ा समस्या आ इसमें करेक्संग कर देते हैं कि जो यह वाला हिस्सा है और बी वाला इधर बना है ध्यान देरा घेलए नशी को यह प्रतविन एक यवन है उसके वस्त के तो प्रतिविम्भी के दूरी हमने V2 ले लिया है है तो यह बिल्कुल सही और थोड़ा अटपटा लगेगा ना 1 के साथ 2 इसलिए U1 के साथ जो प्रतिविम्भ है मैंने V1 मान लिया तो U2 वाले का जो प्रतिविम्भ है मैंने इसको क्या मान लिया V2 अब यहाँ इसके हम E में जब लंबाई निकालते यह हो जाता V1-V2 बस ऐसा करने से क्या हुआ कि जरसल चीजे आसान हो गई आसान क्या बेहद आसान हो गई वो भी आसान था भाई और आदत हमारी होती है न कि U1 V1 लिखना सब पहला वाला 11 दूसरा वाला 22 तो हमने एक हिस्सा जब इसके लिए 11 माना है और ना लगे बाकि तेरी इच्छा भाई कुछ भी मान सब सही है अब आगे देखिए गां यहाँ पर हम एक फार्मूला लगाते हैं वह फार्मूला यह है कि 1 अपान यह बराबर 1 अपान V प्लस 1 अपान U बढ़ा है बहुत तरीकस निकाल चुके हैं इसको अभी भी ना आता होगा समझो फिर घंगोर बेज़ जती तो वान अपान यह बराबर 1 अपान V तो पहले वाले के लिए प्रतिविम हमने क्या लिखा है वी वन और वस्त की दूरी क्या है U1 इसलिए मैंने ऐसा किया था समिकर नंबर 1 दुबारा वन अपान यह बराबर वन अपान इस वाले हिस्से के लिए U2 और प्रतिविम मकामान V2 तो हमने क्यों किया थैसे समना गया कि नहीं तो हो गया U2 और V2 U1 V1 समिकर नंबर 2 अगर आप ध्यान से राइट हैंड साइड आपस में बराबर कर देते हैं तो 1 अपान V1 प्लस 1 अपान यूँटू अब एक काम करते हैं इदर यू वाला U की तरफ वी वाला V की तरफ तो वान अपान देखो यहाँ पर 1 अपान-ईवट पहले से था इधर लाया तो माइनस 1 अपान यूटू हो बराबर वन अपान वीटू था उधर गया तो माइनस वन अपान क्या हो गया वीवन लगुत्म लेंगे इसका तो यूवन यूटू आएगा और यहां भाग करेंगे तो यूटू माइनस यूवन बन गया इसका लगुत्म लेंगे तो वीटू वीवन आएगा यह यह कट गया गुड़ा कराओ तो V1 यहाँ पर माइनस कितना आया V2 पहले बताओ यह हिस्सा आपको समझ में आया या नहीं आया हमने यहाँ पर क्या किया उम्मिद है आपको समझ में आया होगा हमने बस इधर उधर बना के लिख दिया ठीक मैंने पक्छांतर कर दिया बहुत आसाने चीजे कोई दिमाग नहीं लगाना बिलकुल अब हम इधर उधर कर लेते हैं इसको इधर बेज देते हैं तो V2 V1 अपान U1 U2 बराबर वहाँ पे लिखा है V1 माइनस V2 अपान U1 U2 अब स्वारी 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 इधर आया तो U2 माइनस क्या आया U1 अब आप ध्यान से देखे तो V1 माइनस V2 अपान U2 माइनस U1 जो लिखा है यह M Axial के बराबर है इसका मतलब हम M A बराबर बता सकते हैं A मतलब क्या है बग चलो Axial जो M Axial है अगर इसका माण निकालेंगे तो V2 गुड़े V1 अपान U2 और गुड़े यह U1 साथ साथ में लिख दिया ना इसे गुड़े के रुप में बना के तो इसको कार्ट के मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ अब बताओ V by U देखो यहां मैं दोनों अगर माइनिस लगा दू कोई दिक्कात बिल्कुल नहीं तो मुझे मिला M जो Axial था है ना इसका जो Mod का मान आया वो V2 by U2 ठीक है ना यह अगर मैं चाहूँ तो ठीक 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 इसे मैं लिख सकता था क्या M Normal देखो Normal वाले के लिए क्या होता था M ही तो होता था ना तो इसका मतलब मैं इसके लिए लिख सकता था M1 ठीक है ना यह 2 वाला हिस्सा है तो M2 और यह 1 वाला हिस्सा है तो M1 और यह जो दोनों है यह Normal और Normal वाला हिस्सा है इसका मतलब जो axial आया वो उन दोनों के गुड़न फल के क्या है बराबर तो ऐसा जो basic फंडा है अगर आप उसे निकालेंगे तो इस तरीके से बड़े आराम से निकाल लेंगे आप इसमें हमें यह नहीं लगता कि आप से कोई दिक्कत होगी यह जरसल थोड़ा घाचमाश टाइप का है ना पता नहीं क्या क्या कर डालते हैं कुछ से कम समझने आया होगा चलिए इसको हम अपने फेवरिट तरीके से बताते हैं आपको उमिद्याब इसे लिख लिए होंगे पहुच करके ठीक है एक बहतरीन तरीके से और हम आपको बताते हैं फिर यह आपको आसानी से आ जाएगा इस पर जो कोश्चन है न डियर बड़े बिंदास कोश्चन है आप एकदम बेफिकर रही है आपको लग रहा होगा भी कठीन है चीजे अर्यार इस पर कठीन क्या है बस lift, right बराबर करो तो हमें एक बात यह समझ में आया देखो अभी दिखाते हैं क्या समझ में आया समझ में आया क्या जब हमें ऐसे निकालना हो आवरधन हमारे पास यह एक क्या है बच्चा लोग दरपड है और यहाँ पर हमने क्या किया एक एक्सिस ले लिया यहाँ पर एक अबजिक्ट था जिसका यहाँ पर image बना था भूल जाओ क्या A क्या B क्या point सब भूल जाओ बस आप क्या करो एक छोटा सा segment ले लो यह वाला segment वाला सबस्ते हो नहीं छोटा हिस्सा मैंने इसको माल लिया डी यू इसका image जो यहाँ बना बहुत छोटा सा बिंदु टाइप का जिसकी लेंथ क्या है डी वी तो आवर्धन जब यम निकालेंगे तो प्रतिविंबी की लंबाई डी वी और वस्त की लंबाई डी यू तो एम बराबर हमें मिला डी वी अपान ड यू पड़ा आया नहीं अब अगर हम इसका आवकलन करेंगे तो वी का मान बदलेंगे तो यू का मान बदलेगा नहीं समझे अलग अलग वस्त को अलग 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 सारी अगर वस्त को हम अलग अलग इस्थितियों में रखेंगे तो प्रतिविंबी भी तो अलग अलग जीरो और हमें इसका आवकलन करना है, तो इसका आवकलन तरो तक नहीं होगा, जब तक इसके आगे D-Apon-D नहोता, मैंने बताया है, आवकलन में पीछे जाएए, आप प्लेलिष्ट में ढूड़िएगा, आवकलन आपको मिल जाएगा, तो यहाँ जब D upon D नहीं है तो दोनों पर चुम D से गुड़ा करते हैं D से गुड़ा 0 हम करते हैं 0 हो जाता यहाँ D से गुड़ा करते हैं तो D upon यहाँ D और बगल में आ गया V ठीक है ना? ठीक है ना? अब मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ पहले यह देखो और मैंने इंटू क्या किया समझो पहले मैं 1 by V को ऐसे रहने दिया ठीक है ना? और प्लस D upon D U और 1 by U लिख दिया पर ऐसा करने से यह सब गलत हो गया क्योंकि यहाँ अपने आप D upon D V कहा से आ गया और यहाँ अपने आप D upon D U कहा से आ गया इसका मतलब यह सही है या गलत? गलत सवाल में अगर कोई आइटम अपने आप आ जा रहा सवाल गलत है तब फिर सही कैसे होगा यह? देखो इंटू D V और D upon D U इंटू 1 by U इंटू D U अब देखो यह सही है कैसे? जटिल हो गया होगा पर समझो यार यही तो मेरी भी सेस्ता है है ना चीज़े कम समझने आने वाली बच्चों के पर आ रही होगी या देखो D U D U कडग गया D V D V कडग गया ठीक है ना? तो बचता D upon V D upon V D upon U और दोनों का D कामन लेके बाहर भेज़ देता जीरो तरब हो जाता तो आ जाता ना? 1 upon V 1 upon U समझने आया? और यह अचर है तो आउकलन का हिस्सा किया यह जीरो हो गया किसे ही साफेच करते हैं? अब इसे हम जब आउकलन करेंगे तो मिलेगा क्या? जीरो बराबर डी अपान डी वी और 1 by V इसका आउकलन होगा माइनस 1 by V स्कॉायर और बगल में डी वी इसी प्रकार अगर हम इसका आउकलन करते तो माइनस 1 by U स्कॉायर और बगल में 1 upon U आउकलन कैसे करते हैं? चत बता जेते हैं जो 1 by V है इसका अगर आउकलन करना तो यह उपर गया तो V की पाउर माइनस 1 आउकलन करेंगे तो घात आजाएगी आगे उपर एक कम करेंगे माइनस 2 नीचे भेद दिया माइनस 1 by V स्कॉाइर ठीक है ना तो हो गया तो इसका आउकलन ही आगे यह बचा था अब देखो पहले ये हिस्सा माइनस ले है इधर आया तो प्लस तो माइनस DV आपान V स्कॉाइर इधर आनके बाद प्लस हो गया DU एक अन्नम DU तो माइनस DU आपान U स्कॉाइर क्यों हम पक्छांतर और चांतर कर लें कर दो, जब हम इसको इधर भेज देंगे, तो यहां से आएगा dv, इधर बटे में आया, तो du, बराबर, ध्यान से देखो, यह उधर गया, तो माइनस महां था v square upon u square, हम अगर यहां पे चाहें, तो dv upon du बराबर minus v by u का whole square लिख सकते हैं, आगे हम माइनस लगा दें, माइनस क करेंगे, तब भी तो ही आएगा, अब ध्यान से देखो, अगर यह दूरी v थी, सारी, u थी, और यह दूरी v थी, तो यह दूरी v थी, तो यह बराबर आता, v by u माइनस में, यह एक्सियल है या नार्मल, नार्मल, तो इसका मतलब, मैं कह सकता हूं कि dv upon du, जिसे हम कहते हैं m axiol, जहां से देखना, इसे mike समत पढ़ देना, यह m axiol है, बराबर minus, minus v by u को m normal कहते हैं, और इसके उपर है square, तो axiol वाला जो होता है, axiol वाला, बिंदू आवेस के लिए, वो normal वाले के आवर्धन के square के क्या होता है, बराबर, जब हम सवाल हल करने लगेंगे, ठीके, तो हम इसका mode लेंगे, तो हम direct लिख देंगे, कि m axiol बराबर, m normal वाले का square, इसके बराबर आएगा, directly से हम कर देंगे, जब सवाल हल करेंगे तो, for me medical, जब हम mode लेंगे तब, तो पहले बताओ, जो यह basic था, यह कैसे आया, इस first एकदम समझ में आ गया, या उड़ गया, उ हम जानना चाहते हैं, दिल्चस्त मुद्दा यह होगा, कि इस पर question कैसे आएगे, यह axial वाला या normal वाला, क्या-क्या सर बता दिये, एक दम दिमाग का जाई हो गया, सही है ना, हम बता आ जिते हैं, एक थोटा-फोटा मोटा माईड़ी से बता दे रहे हैं, question इस प्रकार देगा, कुछ चोडाई दे देगा, फिर कहेगा, जब इसका इमेज यहां बनेगा, तो बताओ उसके प्रतिबिम्ब की, जो प्रतिबिम्ब आएगा, उसका छेतरफल क्या होगा, अब आप चाहेंगी कोमा में, क्योंकि ऐसी सवाले बहतरीन हैं, और यही सवाले पेपर में आती है, आपके पेपर में भी आने के संभावना है, और आपको क्या लगए रहा है, कहेगा कि एक दरपन जिसकी फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, है न, इससे एक 5 गुना बड़ा प्रतिम्ब बनाने के लिए किसी वस्तों को दरपन के सामने कितना दूरी पर रखना पड़े दरपन की फोकस दूरी 5 सेंटीमीटर है, बता प्रतिम्ब कहा बनेगा, अएससे सवाल कभी नहीं आती, या यह कभी नहीं कहेगा कि एक वस्तों का दोगुना बड़ा प्रतिम्ब बनाप्त करने के लिए 10 सेंटीम्टर है फोकस दूरी के दरपन के सामने वस्तों को कहा रख है, तो चार सेंटीमीटर है, यह नहीं हो गया, यह गनाब हो गया ना, ठीक है नहीं, चलो यहां 2-2 है, सब 2-2 है, और फिर कहेगा इसका जो ऑमज़ बने गा, प्रतिम्ब बनेगा, उसका वाइलूम बताओ, उसका आतम बताओ, अचारसाई कोश्याया जा आएगा, ठीक है पुचन वाला जो मामला होगा, उसे हम लोग एक अलग से वीडियो में कवर करेंगे, मेरा मूर था, इसे में निप्टा दें, पर हमें लगता है कि अब अच्छा खासा टाइम हो गया होगा, है न, लगबगी घंटे हो गए होगे, तो ज्यादा लंबा खीज देने पर फिर आ आएंगे और आप पढ़ेंगे नहीं, चलिए हम आपसे ये नहीं कह सकते, क्या अपील करें आपसे कि थोड़ा लोगों को दिखाएं, सब के पास भेजें, ये करें, वो करें बहुत चानी लगता हमें, पर हमें लगता है कि आप कई बार ऐसा तरना मतलब भावनाओं को चाहते हैं, हम आपसे क्या चाहते हैं, ये आपको हो सकता है हम से जाजा बेहतर पता हो, चलिए ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप समझ गये होगी कि हम क्या कहना चाहते थे, मिलते हैं next class में, बिस्टा पलग!